दोस्तो आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे भगवान हनुमान से जुड़े हुए एक ऐसी प्रयोग के बारे में एक ऐसे टोटके के बारे में जिसको करने से हर प्रकार के दुश्मन से निश्चित ही बिल्कुल छुटकारा मिलता है क्योंकि काफी लोग हमसे इस बारे में पुछते हैं कि उनके जीवन में कहीं न कहीं से ऐसे दुश्मन आकरशित हो जाते हैं ऐसे लोग आजाते हैं कि आए दिन उनका जीवन बिल्कुल नर्क जासे बनाने लगते हैं और हमेशा ही परेशानी संकड खड़ा ही करते रहते हैं और सभी लोगों के जीवन में ऐसी समस्याएं होती भी हैं कि उन्हें एक ना एक बार दुश्मन से सामना करना ही पड़ता है और दुश्मन अगर आसपास ही रहता हो तो परेशानी और भी ज़्यादा अधिक बढ़ जाती है तो दोस्तो किस परकार इस टोटके को करना है इसकी विधी को जानना और समझना बहुत ही ज़्यादा जरूरी है तो इस वीडियो को ध्यान से देखकर आप संपूर्ण विधी को ध्यान से समझ लें कि किस परकार आपको करना है भगवान हनुमान के जो प्रयोग होते हैं टोटके होते हैं वो बड़े ही ज़्यादा तीवर खास बताये जाते हैं क्योंकि कलियोग में भी मौझोद देवता केवल भगवान हनुमान ही हैं इसी लिए इन से जुड़े हुए जो टोटके होते हैं वो बहुत जल्दी तेजी से असर भी दिखाते हैं अगर आपके जीवन में कोई ऐसा शत्रू है जिसने आपके मन का सुक और चैन बिलकुल छ आवश्रक्ता नहीं है आपको सिर्फ इस टोटके को करना है किस प्रकार करना है यह आप जान लें इसे करने के लिए कुछ जादा बहुत सारी लंबी चोड़ी चीज़ों की भी आवश्रक्ता नहीं है बड़ी ही आसानी से घर की ही चीज़ों से इस प्रयोग को कर सकते हैं इसमें बस आपको अपनी शत्रू के उमर के हिसाब से लोंग लेनी हैं। और अगर आपको उसके उमर बिल्कुल सटीक नहीं मालूम है, तो अंदाजा लगाकर भी आप उसकी उमर के हिसाब से लोंग ले सकते हैं। जैसे की अगर आपको लगता है कि वह 30 से उपर है, जैसे कि अगर आपको लगता है कि आपके दुश्मन की उम्र 40 से अधिक है और 50 से नीचे है तो आप 49 लॉंग ले सकते हैं इसी प्रकार बस आपको अपनी दुश्मन के उम्र के हिसाब से लॉंग ले लेनी है और मंगलवार के दिन शाम के समय जिस समय सूरज बिलकुल डूपता है यानि कि आधा डूपता है और आधा निकला हुआ दिखाई देता है उसी समय बस आपको ध्यान रखना है क्योंकि उसी समय इस प्रयोग को किया जाता है और जैसे ही आप इस प्रयोग को करेंगे तो दुश्मन आपसे बिलकुल दूर भागने लगेगा उसके मन में एक ऐसा डर सा उत्पन हो जाएगा कि जब भी अगर वह आपके बारे में कुछ बुरा करने की सोचेगा तो उसे बेचैनी सी अंजान भैसा होने लग जाएगा जिससे वह डरने लगेगा और आपका ना तो पर पेड़ पौधे अधिक होते हैं सुनसान सा एरिया होता है ऐसी जगा पर आपको जाना है आपको पार्क में भी इस प्रयोग को कर सकते हैं मंदिर में अगर आपके वहाँ पर कोई पार्क वगेरा है तो आप वहाँ पर भी इस प्रयोग को कर सकते हैं नहीं तो दूर जा एक रोटी को भी लेकर जाना है और थोड़ा सा आपको सरसो का तेल डिबी में भरके लेकर जाना है क्योंकि यह प्रयोग लोग रोटी और सरसो के तेल से ही आपको करना है तो सबसे पहले आपको लोग को रोटी के ऊपर रखके कपूर की सहयता से जला देना है और इस बात का शाए फट कह देना है और जब तक इसी प्रकार कहते रहना है जब तक वे पूरी लॉंग और कपूर जलकल राक नहीं हो जाते हैं रोटी जले या ना जले इसकी आपको चिंता नहीं करनी है लेकिन यह रोटी पर रखकर ही आपको जलाना है कहीं भी फर्ष पे रखते हुए भ जो कि इस प्रकार है ओम हरी मरकट मरकटाय स्वाहा एक बार दुबारा इस मंतर को आप सुन लें ओम हरी मरकट मरकटाय स्वाहा बस 108 बार आपको इस मंतर का उचारन कर लेना है जैसे कि जब आपको लगता है कि लॉंग पूरी खतम होने वाली है तो उन लॉंग में फिर से एक थोड़ी सी कपूर डाल कर थोड़ी सी अगनी को प्रजवलित कर लेना है आपको और उसके बाद उपर से सरसो का तेल डालते हुए ओम हरी मरकट मरकटाइस सुआहा 108 बार बोल देना है। यह भगवान हनुमान का बड़ा ही दिव्वे और खास मंतर है जिसकी अलग-अलग साथना प्रयोग टोटके किये जाते हैं जो हम आने वाले वीडियो में भी आपके साथ जरूर शेयर करेंगे। इस प्रयोग का इस्तिमाल आप तब भी कर सकते हैं जब आप अपने जीवन में किसी भूद, प्रेद, पिशास से परेशान हैं या आपको ऐसा लगता है कि कोई ना कोई आपके पीछे पड़ा हुआ है, अद्रिश शक्तिया आपके पीछे पड़ी हुई है या फिर आपको या आपके जानने वालों को किसी को भी पेशी आती है तो ऐसे में भी इस प्रयोग का इस्तिमाल किया जा सकता है, जैसे ही आप इस प्रयोग को करेंगे उसी रास से बहुती अच्छे बदलाव को अपने जीवन में देखने लगेंगे, यह प्रयोग केवल तभी किया जाता जब दुश्मन मन का सुख और चैन बिल्कुल छीन लेता है उसी दिन से दुश्मन के बिल्कुल उल्टे दिन शुरू हो जाते हैं बहुत सारे लोग तो दंत्र मंत्र आदी से भी बहुत ही परिशान रहते हैं तो वह सब भी एक दुश्मन के समान ही होते हैं तो आपको बिल् बिल्कुल भी चिंता ना करें आप इस प्रयोग को जरूर कर लें इसी तरह के बड़े ही ज्यादा खास टोटके हमाने वाले वीडियो में भी आपके साथ जरूर शेयर करेंगे और अगर आपको इस वीडियो में कुछ पूछना है या कोई संदे है कोई बास समझ में ना आई और दूसरे लोग भी इस मंतर को पड़ पाएं और वो भी आदगार पाएं और दुश्मन से छुटकारा पा सकें क्योंकि ऐसा कहा जाता है कि इस मंतर को याद कर लेने मातर से ही अगर यह मंतर आपके मन में चलता है तो इससे भी दुश्मन दूर भागने लग जाते हैं य से आने वाले सभी ग्यान वर्दक वीडियो आपको समय पर और सबसे पहले मिलते रहेंगे धन्यवाद